हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बताने वाला कैसे हम एडवांस फीचर को अनेबल करेंगे। सो इस वीडियो में आपको कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला। सो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सो दोस्तों, अपने फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र को ओपन करेंगे। थ्री डॉट पर क्लिक करके डेस्कटॉप मोड को ऑन कर लेना है। नीचे आप देख सकते हैं सेटिंग, इस पर क्लिक करेंगे। चैनल पर क्लिक करेंगे। फ्यूचर एलिजिबिलिटी पर क्लिक करेंगे। आप देख सकते हैं पहला और दूसरा अनेबल है, तीसरा को हमें अनेबल करना है। एरो पर क्लिक करेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं डेली वीडियो आप अपलोड नहीं कर सकते, डिस्क्रिप्शन में कोई भी सोशल मीडिया का लिंक आप नहीं दे सकते, मोनेटाइज के लिए भी आप अप्लाई नहीं कर सकते, लाइव स्ट्रीम आप नहीं कर सकते। इसको अनेबल करने के लिए एक्सेस फीचर पर क्लिक करेंगे। इस तरह से तीन ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। पहला वाला में आप वीडियो वेरिफिकेशन के द्वारा आप एडवांस फीचर को अनेबल करेंगे। दूसरा, आप कोई भी डॉक्यूमेंट्स देकर आप अनेबल कर सकते हैं। तीसरा, चैनल हिस्ट्री के द्वारा आप अनेबल कर सकते हैं। हमें पहला वाला पर टिक करना है, नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद इस तरह से इंटरफेस ओपन होगा। गेट ईमेल पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हमें ईमेल पर एक मेल भेजा जाएगा, उस पर क्लिक करेंगे। आपके मेल पर आ जाना है। उसके बाद स्टार्ट वेरिफिकेशन पर क्लिक करेंगे। इस तरह का क्यूआर कोड दिखेगा, हमें थ्री डॉट पर क्लिक करना है। डेस्कटॉप मोड को ऑफ करेंगे। इसके बाद इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसको टिक करेंगे, I agree पर क्लिक करेंगे। उसके बाद जैसा जैसा आपको दिख रहा है ऊपर नीचे देखने बोलेगा, इस तरह से हमें भी देखना है। नीचे हम आएंगे, नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। आप आप देख सकते हैं यहाँ अलाउ करने बोल रहा है। इसके बाद उसके बाद स्टार्ट हो चुका है। उसके बाद इस तरह हमें देखना है, जैसे जैसे बोल रहा है ऊपर, उसके बाद राइट, अपलोडिंग your video. उसके बाद इस तरह से वीडियो अपलोड हो जाएगा। नीचे आएंगे, गूगल now need 24 our के बाद दोस्तों हम लोग का एडवांस यूट्यूब फीचर अनेबल हो जाएगा। उसके बाद थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे, डेस्कटॉप मोड को ऑन करेंगे। उसके बाद फिर से अपना चैनल पर जाएंगे, यहाँ रिफ्रेश करेंगे। यहाँ हम एक बार रिफ्रेश करेंगे। उसके बाद सेटिंग पर जाएंगे।
चैनल पर क्लिक करेंगे, फीचर एलिजिबिलिटी आप देख सकते हैं पेंडिंग में है। चौबीस घंटा के बाद एडवांस फीचर अनेबल हो जाएगा।